आपका स्वागत है। आगे आगे बढ़ते हुए रुक करेंगे कुछ और खबरों का। ऋषिकेश में रायवाला महोत्सव रसियान के तीसरे दिन की सांस्कृतिक संध्या सुप्रसिद्ध गढ़ कलाकार गजेंद्र राणा, मीणा राणा और मोहन सती के नाम रही। वहीं मेले में पहाड़ी उत्पादन और हस्तशिल्प और व्यंजन के स्टॉल भी लगाए गए। इसमें बतौर मुख्य अतिथि विधानसभा अध्यक्ष प्रेमचंद्र अग्रवाल ने दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम का शुभारंभ किया। उन्होंने कहा कि भारतीय संस्कृति में मेले और महोत्सव सामाजिक समरसता और सद्भावना का संदेश देते हैं। इस प्रकार के महोत्सव हमारी पौराणिक धरोहरों और रीति रिवाजों के प्रति युवाओं को प्रेरित करेंगे। तो तस्वीरें आप देख सकते हैं, तीन दिवसीय रायवाला महोत्सव का ये शुभारंभ हुआ है। कलाकारों ने को, कलाकारों को सम्मानित भी किया गया। साथ ही आपको बता दें, यहाँ पर सांस्कृतिक कार्यक्रम भी रखे गए। लक्सर में अंडरपास के निर्माण को लेकर मांग लंबे समय से चली आ रही है। कुछ दिन पहले लक्सर के लोगों ने अंडरपास निर्माण को लेकर धरना प्रदर्शन दिया था और पाँच दिन तक अनशन भी चला, जिसके बाद रेलवे प्रशासन, जिला प्रशासन हरकत में आया और जिला अधिकारी और डीआरएम की तरफ से संयुक्त निरीक्षण किया गया और अंडरपास के निर्माण को हरी झंडी दे दी गई। इसके साथ ही अधिकारियों की तरफ से लक्सर निवासियों से 15 दिन में अंडरपास के निर्माण को शुरू करने की बात कही गई, लेकिन एक महीना गुजर जाने के बाद भी अंडरपास का निर्माण शुरू नहीं हो सका है।
की क्या वजह है? अंडरपास यहाँ बहुत दिनों से इसकी मांग भी हो रही है। इसके आंदोलन भी कई बार हुए हैं। अस्थायी फाटक की भी जब यहाँ पर लगी हुई थी, उसे परमानेंट करने की मांग हुई थी, लेकिन कोई किस तरह का सोल्यूशन नहीं निकला। पता नहीं राजनीति किस तरह की हो रही है। विधायक भी इस बारे में बार बार ये कहता है कि हाँ बनेगा बनेगा, लेकिन वो रुचि नहीं ले रहा है। और डीआरएम साहब ने भी पीछे आश्वासन दिया था, यहाँ पर धरने पर जो लोग बैठे थे।
मांग हम लगातार कई वर्षों से, लगभग चार साल हो गए हमें इस मांग को करते हुए। कहीं डीआरएम आगे जा चुके, कहीं डीएम बदले जा चुके, कहीं एसडीएम जा बदले जा चुके, जिन्हें हम ज्ञापन दे देकर थक चुके। शासन प्रशासन की कमी की वजह से यह काम अब तक नहीं हो पाया। अभी छठ पूजा वाले दिन हमारे दो शहर के दो बच्चे मासूम से शहीद हुए इस अंडरपास के लिए। जब वो लोग दोनों बच्चे मरे तो हम थोड़ा सा जागे, हम लोग धरने पर बैठे, सरकार नहीं जागी, फिर हम लोगों ने अनशन भी चालू किया।
सितारगंज में प्रशासन 24 घंटे में अवैध खनन के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है। आपको बता दें, खनन क्षेत्र में छापे मारकर एसडीएम और तहसीलदार ने 10 ट्रैक्टर ट्रॉली सीज कर दी है।
एसडीएम तुषार सैनी और तहसीलदार शिवांगिनी ने अवैध खनन के खिलाफ चेकिंग अभियान चलाया था, जिसके बाद आपको बता दें एसडीएम सैनी ने बताया कि सिसौना गाँव में मुख्य सड़क पर चेकिंग के दौरान दो ओवरलोड ट्रैक्टर ट्रॉली पकड़ी गई और इनमें 70 क्विंटल खनन सामग्री की अनुमति थी, लेकिन ट्रॉली में करीब 150 क्विंटल ओवरलोड खनन सामग्री पाई गई। जाँच के करने पर पता चला कि एक ट्रॉली में नंबर प्लेट ही नहीं थी और ट्रॉली के ऊपर दो नंबर प्लेट रखी पाई गई। इस पर दोनों वाहनों को खनन अधिनियम के तहत जब्त कर लिया गया है। तो अवैध खनन के खिलाफ ये बड़ी कार्रवाई की गई है। सितारगंज में आपको बता दें 24 घंटे में 10 ट्रैक्टर ट्रॉलियों को सीज कर दिया गया है। उत्तराखंड में दो महीने पहले बेमौसम बारिश और आपदा से प्रभावित किसानों के लिए सरकार की तरफ से प्रति हेक्टेयर तेरह हजार पाँच सौ रुपए मुआवजा देने का ऐलान किया गया था, लेकिन दो महीने बीत जाने के बाद भी अभी तक किसानों को मुआवजा नहीं मिल पाया है। इस मामले में कांग्रेस प्रदेश प्रवक्ता और पूर्व दर्जा राज्य मंत्री डॉक्टर गणेश उपाध्याय ने जिले के आला अधिकारियों से बात करते हुए साफ तौर पर कहा कि अगर एक सप्ताह के अंदर किसानों को मुआवजा नहीं मिला तो वो अनिश्चितकालीन धरने पर बैठ जाएँगे। तो आपको बता दें मुआवजे में देरी से किसानों में नाराजगी देखी जा रही है। अनिश्चितकालीन धरने पर बैठने की यहां पर किसानों की तरफ से चेतावनी दी गई है।
किसानों की फसल चौपट हो गई थी। इस परिप्रेक्ष्य में उत्तराखंड सरकार जिला प्रशासन से हम लिख के दिया था और उनके द्वारा survey भी किया गया। दुर्भाग्यवश अभी तक उनको मुआवजा नहीं मिला, जबकि मुआवजा अब आचार संहिता लगने जा रही है। अगर मुआवजा एक हफ्ते के अंदर नहीं मिला, हम कांग्रेस जन किच्छा विधानसभा तहसील किच्छा में धरना देंगे और अनिश्चितकालीन धरना देंगे और इसके खिलाफ जो भी अगर सरकारें अनसुनी की तो निश्चित तौर पर ये भुगतना पड़ेगा।
काशीपुर में आम आदमी पार्टी के चुनाव कैंपेन कमेटी के प्रदेश अध्यक्ष दीपक वाली ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि देश की आजादी के समय से ही काशीपुर को जिला बनाने की मांग यहां के क्षेत्रवासी कर रहे हैं, लेकिन इनकी मांगों पर कभी किसी सरकार ने गंभीरता नहीं दिखाई। तीन तीन पीढ़ियां जिला बनने के सपने को लेकर आंदोलन करती चली आ रही हैं और दो दो पीढ़ियां तो जिला बनने का सपना लेकर स्वर्ग की पहुंच चुकी हैं, लेकिन राजनीतिक दलों ने आज तक काशीपुर को जिला नहीं बनाया। और जब से अरविंद केजरीवाल ने आपकी सरकार बनते ही 30 दिन के अंदर 6 नए जिले बनाने की घोषणा की है, विपक्षी दलों की तरफ से बयानबाजी का दौर शुरू हो गया है। तो आपको बता दें कि दीपक बाली ने ये बीजेपी पर निशाना साधा है, कहा है कि केजरीवाल उत्तराखंड में 6 जिले बनाएँगे।
उत्तराखंड में 2022 की सरकार बनने के बाद 30 दिन में छह जिले बनाए जाएँगे, जिसमें काशीपुर भी एक जिला होगा। तो उसके बाद से विपक्षी दलों की तकलीफ बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और उस तकलीफ में शायद ऐसा लगता है कि वो नहीं चाहते कि जनता की समस्याएँ जो हैं वो कम हो। ये जिले के नाम पर जीतने का बार बार मुद्दा था, हुआ उन्हें दिखाई दे रहा है और उन्हें जनता की परेशानियों से कोई मतलब नहीं है। तो आज आपके माध्यम से काशीपुर की जनता को ये बताना था कि जो घोषणा की गई है कि 2022 में जब आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी तो काशीपुर जिला बनेगा और काशीपुर के साथ जो पाँच और जिले हैं वो भी 30 दिन के अंदर जिले बनेंगे।
दिनेशपुर में फैमिली वेलफेयर कार्यक्रम के तहत वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक दिलीप सिंह कुंवर की पत्नी विनीता सिंह और अपर पुलिस अधीक्षक क्राइम रुद्रपुर प्रमोद सिंह की पत्नी आरती सिंह ने पुलिस परिवारों के घरों में जाकर परिजनों से मुलाकात की। निरीक्षण के दौरान उन्होंने पुलिस परिवारों की महिलाओं की कार्यकुशलता में बढ़ोतरी के लिए आत्मनिर्भर बनने की बात भी कही।
पहला तो हमारे जो है महिलाएँ जो है बहुत अच्छी महिलाएँ हैं यहाँ, बहुत कोऑपरेट करती हैं। और हमारे जो है पुलिस लाइन में हुआ करता था आज तक ये प्रोग्राम, जैसे घर की सफाई करना, बट मतलब ये सफाई करने का मतलब ये है कि फैमिली वाले सफाई के प्रति जो है अवेयरनेस रहे और अपने बच्चों को भी जो है सफाई की आदत डालें वो लोग। अभी तक तो हमारे पुलिस लाइन में होता था, अभी हम लोगों ने थोड़ा सा हमारे क्योंकि थाने और चौकियों में भी फैमिली रहती हैं, वो भी हमारे एक जो है पुलिस फैमिली के एक हिस्सा हुआ होते हैं।
ये एक्चुअली हमारी मैम के उसमें चल रहा है कि इन्हें मोटिवेट करने के लिए, जैसे स्वावलंबी बनाने के लिए सिलाई प्रशिक्षण, इसके बाद हम पार्लर का कोर्स कराएँगे। पहले ये होता था कि हमारे सिर्फ पुलिस लाइन में ही प्रोग्राम होता था, जो हमारे और सर्कल्स में जैसे थानों में है, फैमिली क्वार्टर्स है, वो महिलाएँ वंचित रह जाती थी। तो उन्हें मतलब कोई वंचित ना रहे, हम सबको लेके चल रहे, सबका साथ वही वाला है बस।
और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.